Everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूँ आपके बीच में आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने। आज मैं बात करने वाला हूँ Indian Institute of Science Bangalore की। अब ये आई I S C Bangalore के अंदर एक सेंटर आता है जिसका नाम है Centre for Nano Science and Engineering, जिसको हम CeNSE के नाम से भी जानते हैं। तो ये Centre for Nano Science and Engineering की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया हुआ है आपके ट्रेनिंग के लिए। That means जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे ट्रेनिंग करना चाहते हैं नैनो बायोलॉजी के एरिया में, मैं यहाँ पे पहले ही एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि यहाँ पे नैनो बायोलॉजी के ऊपर भी काम होता है। दैट मीन्स बायोलॉजी, biotechnology वगैरह के स्टूडेंट्स भी, जो लाइफ साइंस के स्टूडेंट्स हैं, वो भी यहाँ पे अपनी ट्रेनिंग कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे फेलोशिप भी अवेलेबल है। आपको हर महीने फाइव थाउजेंड रुपीज़ की स्कॉलरशिप मिलेगी अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट हो जाते हैं अपनी ट्रेनिंग करने के लिए। तो चलिए डिटेल में इस वीडियो को देख लेते हैं, डिटेल में इस पूरे मटीरियल को देखते हैं और समझते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि ये वेबसाइट है। इस वेबसाइट की डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली क्लिक करके आ सकते हैं यहाँ पे। और अबाउट सेक्शन में देखिए, यहाँ पे मल्टीपल सेक्शंस हैं। अबाउट सेक्शन में देखते हैं कि ये जो ट्रेनिंग का प्रोसेस शुरू हुआ है वो लगभग 2013 से शुरू हुआ है, यानी कि 10 साल ऑलमोस्ट हो चुके हैं यहाँ पे। और सबसे अच्छी चीज़ है यहाँ पे कि यूजी के स्टूडेंट्स और मास्टर्स के स्टूडेंट्स इंडिया और अब्रॉड दोनों से ही यहाँ पे आकर के अपनी ट्रेनिंग कर सकते हैं। और ये जो ट्रेनिंग है वो काफ़ी रिगरस और कॉम्पिटिटिव प्रोसेस के ज़रिए होगी। अब देखिए यहाँ पे फैसिलिटीज़ कई सारी अवेलेबल हैं। आपको पता ही है कि आई I S C जो है वन इंडिया का सबसे बढ़िया इंस्टीट्यूट है, तो वहाँ पे काफ़ी बढ़िया सुविधाएं हैं। आप रिसर्च कर सकते हैं अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर, नैनो साइंस और इंजीनियरिंग के अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर। ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है उसका ड्यूरेशन कितना होगा, एट टू टेन वीक्स का ड्यूरेशन होगा। और स्कॉलरशिप जो यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ की स्कॉलरशिप दी जा रही है यहाँ पे। अब देखिए अप्लाई करने का क्या तरीका है। यहाँ पे अप्लाई इस तरीके से कर सकते हैं कि जनवरी में, हर जनवरी में ये अपना फॉर्म्स अपलोड करते हैं। इस समय फॉर्म यहाँ पे अपलोडेड है। और इसकी लास्ट डेट क्या है अप्लाई करने की, ट्वेंटी एट्थ फरवरी अप्लाई करने की लास्ट डेट है। ठीक है, अब अप्लाई कैसे कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे अप्लाई हेयर का ऑप्शन है। मैं पहले इसको क्लिक करके दिखाता हूँ आपको। जैसे आप अप्लाई हेयर पे क्लिक करेंगे तो एक ये पेज खुल करके आ जाएगा और यहाँ पे आपको सारी की सारी डिटेल्स अपनी भेजनी होंगी। अब देखिए मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे पहले ही दिखाऊं कि यहाँ पे कोर्स रजिस्टर्ड में आपके बैचलर्स, मास्टर्स कोई भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब डिपार्टमेंट में भी आप कुछ भी ले सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ यहाँ पे कि देखिए एरिया ऑफ इंटरेस्ट में देखिए नैनो बायो भी है यहाँ पे, ठीक है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में अभी मैं दिखाता हूँ, वापस बैक चलते हैं हम लोग। तो फॉर्म मैंने आपको दिखा दिया। ये पिछले 2023 में जो स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं, कहाँ कहाँ के स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं आप वो देख सकते हैं। तो आई आई टीज़ के भी स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं, एन आई टीज़ के भी स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं और यूनिवर्सिटीज़ के भी स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं जादवपुर यूनिवर्सिटी के भी स्टूडेंट्स हैं, फिर आपके आईसर भोपाल के हैं। तो ठीक है, तो काफ़ी वेराइट काफ़ी वेराइटी ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं अलग-अलग इंस्टीट्यूट से सेलेक्ट हुए हैं 2023 में, आप ये चेकआउट कर सकते हैं। आगे अगर देखें तो यहाँ पे एफ ए क्यूज़ का एक कॉलम है, इसको ज़रूर देखिए, यहाँ पे काफ़ी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। तो देखते हैं एफ ए क्यूज़ के ऊपर। तो एफ ए क्यूज़ में देखते हैं कि Do the students have a flexible flexibility in joining date? तो अगर हम बात करें तो intern has to join the program before thirty first May and should spend at least eight weeks. तो आठ हफ्ते की ये ट्रेनिंग है और इकतीस मई से थर्टी फर्स्ट मई से पहले आपको यहाँ पे ज्वाइन करना है। तो which faculty details to be provided in the application, तो एप्लीकेशन में क्या फैकल्टी डिटेल्स, तो फैकल्टी इज़ बेसिकली किसके अंदर में आप you under whom you are studying at present, ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको देनी है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में मैं आपको दिखाता हूँ। Anybody actively enrolled in a degree program U G P G will be eligible. तो आप यू जी कर रहे हो या पी जी कर रहे हो, किसी डिग्री प्रोग्राम में आप एनरोल्ड हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। If the students is graduating before the start of summer May, he she will not be eligible. तो अगर आप पहले ही ग्रेजुएट uh, कर ले रहे हैं मई से पहले ही, तो आप एलिजिबल यहाँ पे नहीं हैं। Currently student by start of the program one should get graduated, is this a constraint? तो ये आप इसको चेक कर सकते हैं। जितनी भी यहाँ पे चीज़ें हैं आप इनको यहाँ पे मेल भी कर सकते हैं। देखिए ये मेल आईडी भी दिया हुआ है। अगर पूछे कि एकोमोडेशन के बारे में, तो no accommodation will be provided to the participants, तो कोई अकोमोडेशन नहीं मिलेगा। इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स भी हैं यहाँ पे। These internship positions are industry sponsored and you will receive a sum of rupees five thousand. तो इंडस्ट्री स्पॉन्सर्ड है। Next, you are expected to stay at the center for a minimum of eight weeks. Short term internships की रिक्वेस्ट यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। You will be responsible for arranging your own accommodation. और इसके अलावा ओरल प्रेजेंटेशन भी आपको देनी पड़ेगी at the end of your stay. ठीक है, तो ये सारी की सारी एफ ए क्यूज़ मैंने आपको बता दी। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो पास्ट इंटर्न्स की डिटेल्स आ जाएंगी अलग-अलग ईयर्स में, तो ये आप चेकआउट कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पे देखिए ये पीपल और अकेडमिक्स बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। तो आ, मेरे हिसाब से आपको अगर ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, अगर आपको नैनो biotechnology या नैनो बायोलॉजी में इंटरेस्ट है तो आप ज़रूर अप्लाई करें। और वैसे भी डाइवर्स एरियाज़ में एक्सपीरियंस गेन करने का फ़ायदा बहुत अच्छा होता है। आप बहुत सारी और चीज़ों के लिए रेडी हो जाते हैं, अलग-अलग जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए आपको आइडिया रहता है। और वैसे भी Indian Institute of Science का अगर कोई प्रोग्राम आपको करने को मिल रहा है तो किसी भी इंडिविजुअल को ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। Thank you so much, have a good day.